Hello everyone guys, my name is Prashant and you are watching New Indian Era. तो आज की इस Video के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज हम डिस्कस करने वाले हैं। यार आप लोग Class 12th के अंदर हो and you will not believe कि सिर्फ तीन महीना आपके पास पढ़ने के लिए बचे हुए हैं। आप बोलोगे भैया ऐसा कैसे, फरवरी महीना में हमारा पेपर है 2025 में और आप कह रहे हो कि हमारे पास सिर्फ तीन महीना है पढ़ने के लिए, ऐसा कैसे हो सकता है? यार टेंशन मत लो, ये पूरी Video देखो, इसके अंदर मैं आपको टाइम टेबल दूंगा। 80 से 90% के ऊपर अगर आपको अचीव करना है तो क्या प्लानिंग होनी चाहिए, कितने चैप्टर्स आप लोग को सिर्फ पास होने के लिए पढ़ना पड़ेगा, किस तरीके से पढ़ाई करनी है। एक बेस्ट से बेस्ट ऐसा टाइम टेबल इस Video के अंदर दूंगा कि आप लोग देखोगे और बोलोगे वाओ, काश ये टाइम टेबल और पहले पता होता। तो चलिए गाइस शुरुआत करते हैं आज की इस प्यारी सी Video को। एंड आज की इस Video को आप अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दो, लाइक कर दो और कमेंट में बताना कि आप क्या प्रॉब्लम फेस कर रहे हो अपने Class 12th साइंस की स्टडीज में, या आपने इसके पहले क्या गलतियां की हैं जिन गलतियों को आप सुधारना चाहते हो, और दिल से यार कमेंट में लिख दो। चलिए शुरुआत करते हैं। So I am a teacher, what's your super power, let's begin. तो गाइस तीन महीना आपके पास बचा है, Class 12th as well as MHT CET दोनों चीजें आपको पढ़नी है, और ये कैसे आप लोग मैनेज करोगे चलो देखते हैं यार। आज आपको बहुत सारी चीजें पता चलेंगी। देखो यार एग्जाम्स आर कमिंग, पेपर्स आपके आ रहे हैं धीरे धीरे, और जैसे कि आप देख रहे हो कि आपके सामने मैं कह रहा हूं कि यार तीन महीना सिर्फ बचा हुआ है। देखो भाई सितंबर महीना में आप स्टडी कर सकते हो, फिर आप अक्टूबर महीना में आप स्टडी कर सकते हो, आप नवंबर महीना में भी स्टडी कर सकते हो, लेकिन जैसे ही आपका दिसंबर मंथ आएगा इसमें आप लोगों का रिवीजन शुरू हो जाना चाहिए। जो जनवरी महीना है इसमें तो आपका प्रैक्टिकल डेज चालू रहेंगे, और इलेवन, जब इलेवेंथ फेब से तो आपका एग्जाम डे ही है, यानी कि आपका पेपर शुरू हो जाएगा। So guys you will not believe कि आपके पास सिर्फ और सिर्फ तीन महीना बचा है, और इस तीन महीने में सिर्फ 90 डेज ही आपके पास होते हैं जिसमें आप अच्छे से स्टडी कर सकते हो, यानी कि 90 दिनों में आप लोगों को बेस्ट से बेस्ट मार्क्स अचीव करने हैं। अगर देखो अब तक ने अभी तक आपने अगर अच्छे से पढ़ रखा है तब तो बेस्ट बात है, लेकिन अगर आपने अभी तक कुछ भी नहीं पढ़ा है तो शायद थोड़ा सा आपको मुश्किल हो जाएगी। हो सकता है किसी बच्चे का सिर्फ एक ही चैप्टर हुआ हो। यार अगर अभी तक आपका सिर्फ एक सिंगल चैप्टर हुआ है या दो चैप्टर हुए हैं मैक्स टू मैक्स, तो आप बिल्कुल बहुत पीछे हो। मिनिमम आपके चार से पांच या छह चैप्टर्स चारों सब्जेक्ट के पढ़ के याद होने चाहिए। ऐसे याद होने चाहिए कि आंखें बंद करो तो सब लोग उसका फटाफट आप हर एक क्वेश्चन का आंसर दे दो, चाहे कोई भी पूछे। इस तरह से with numerical exercise, previous year question paper, solved example, definitions, theories, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। खैर कोई ना, अगर आपने अभी तक गलतियां कर दी, नहीं भी पढ़ पाए या आपको वो रास्ता नहीं मिला पढ़ने का, तो मैं जिंदा हूं ना, मैं आप लोगों को अभी एक बेस्ट से बेस्ट प्लान बताऊंगा विद प्रॉपर टाइम टेबल। बस आप लोग कसम खा लेना कि ये टाइम टेबल जो प्रशांत भैया ने दिया है इसको मैं शिद्दत से फॉलो करूंगा। चलिए शुरुआत करते हैं।
देखो भाई 90 डेज में आप किस तरीके से पढ़ाई करोगे, अब आप लोग को यही सारी चीजें समझ के लेनी है और आपके पास इतने ही दिन बचे हैं, क्योंकि अगर आप सोचो कि दिसंबर महीने में, तब तो भाई खत्म कहानी। दिसंबर में तो आप सबको रिवीजन करना चाहिए। दिसंबर 1 से आप लोगों को Class 12th की पूरी फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी जो या कंप्यूटर साइंस या इंग्लिश, इन सभी की रिवीजन शुरू करनी चाहिए आप लोगों को। ये बात आप ध्यान से रख लो। एंड जनवरी आपके प्रैक्टिकल शुरू हो जाएंगे कॉलेजेस में, तो प्रैक्टिकल में जर्नल कंप्लीशन, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन, फिर उसके बाद प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन होती है प्रैक्टिकल्स की, और प्रैक्टिकल्स में इधर सिग्नेचर लेने भागना, उधर इधर। जिन जो बच्चे इंटीग्रेटेड ले रखे हैं उनका थोड़ा फायदा रहेगा, नहीं क्या जो डमी कॉलेजेस में जाते हैं तो उन बच्चों का थोड़ा सा फायदा रहेगा, बाकी बच्चे थोड़ी स्ट्रगल फेस करेंगे। रही बात इलेवेंथ फेब की, तो फरवरी के 10 महीने, उसमें भी आप थोड़ा जल्दबाजी में हड़बड़ाओगे और 11 फरवरी से आपका इंग्लिश का पेपर शुरू हो जाएगा। ठीक है, तो ये आप जानते हो। थोड़ा बहुत अगर ये चेंज हो गया टाइम टेबल तो देखा जाएगा आगे चल के। 2025 11 फरवरी से आपका Class 12th का पेपर शुरू। तो चलिए बच्चों, अब मैं आपको बताता हूं कि अगर किसी बच्चे को अभी भी 80% या 90% के ऊपर अचीव करना है तो उसके लिए क्या-क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिन पर उसे ध्यान देना होगा, और अगर उसे इस सपनों के गोल को अचीव करना है, अपने मम्मी पापा के सपनों को पूरा करना है, तो उसे किन-किन बातों पे ध्यान रखना पड़ेगा। Then after that we will discuss about time table. तो आ जाओ जरा देखते हैं, अगर आप लोग को 80% के ऊपर जाना है तो आपके पास 90 दिन और 64 चैप्टर्स ओनली बचे हैं। आप बोलोगे भैया 64 चैप्टर कैसे बचे हैं? देखो भाई, फिजिक्स के अंदर अगर मैं सिर्फ बोलूं, अगर ओनली फिजिक्स के अंदर तो 16 चैप्टर है। सेम आपका केमिस्ट्री के अंदर अगर मैं बोलूं, केमिस्ट्री के अंदर भी 16 चैप्टर है। अगर मैं मैथ्स के अंदर बोलूं, मैथ्स के अंदर तो आपके 14 या 15 चैप्टर है समथिंग। एंड बायोलॉजी के अंदर अगर मैं बोलूं तो इसके अंदर 15 चैप्टर है, तो 15 15 30 यही हो गए, प्लस उधर 16, 56 प्लस 6 62 के आसपास, तो टोटल 62 से 63 चैप्टर्स के आसपास आपके टोटल होते हैं और आपके पास सिर्फ 90 डेज बचे हैं। अब आप लोग इतने कम दिनों में और पूरे के पूरे चैप्टर्स कैसे करोगे? क्योंकि अगर आपको दिसंबर में रिवीजन नहीं किया आपने तो आप गए काम से। समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है? भाई आप ही मुझे बताओ, सिर्फ पढ़ते रहोगे पढ़ते रहोगे नए नए चैप्टर्स, लेकिन अगर आपने उनका रिवीजन ही नहीं किया तो फिर आप किस तरीके से एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाओगे या फिर आप पास भी हो पाओगे शायद। क्योंकि यार दोस्त अगर आपका कहता है ना कि नहीं यार हो जाएगा, तब तो आप ये समझ के रखो कि दोस्त भी Class 12th में ही है, वो क्या जाने कि क्या होता है Class 12th का पेपर। बच्चों दिल से कमेंट बॉक्स में बताना, क्या आज तक आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर उठा करके उसे सॉल्व करने की कोशिश की है?
अगर आपने कोशिश की है तो आपको रियलाइज हुआ होगा कि पेपर कितने हाई लेवल का है, आसान तो पेपर नहीं होता है। तब आपको रियलाइज होगा कि आप गलतियां कर रहे हो, आप ओवर कॉन्फिडेंस में हो कि आप कर लोगे, या फिर शायद आपके पास बहुत पैसे होंगे तो आप बोर्ड के पेपर ही खरीद लोगे, तो वो बातें तो बहुत अलग हो जाती हैं। तो मैं तो कहूंगा यार हार्ड वर्क के दम पे आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। तो आपके पास 90 डेज और 64 चैप्टर्स हैं। December month is for your revision, January month is for practicals and eleventh of Feb से तो आपका बोर्ड एग्जाम शुरू ही हो गया है। तो आपके पास सिर्फ 3 महीना है। अब इन 3 महीनों में आप क्या करोगे, मैं जिंदा हूं, बताता हूं ना, करवा के पूरा दे ही दिए, बस आपको चीजें देखनी है। आ जाओ। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, आपके अंदर एकदम डिसिप्लिन होना चाहिए भाई, हार्ड लेवल का डिसिप्लिन। लाइक दोस्ती, यारी, फ्रेंडशिप सब आपको इस 3 महीने के लिए छोड़ना पड़ेगा अगर आपको ये मार्क्स को अचीव करना है तो। लाइक अगर आपको 80% के ऊपर जाना है तो, जिसमें 90, 95%, 98% आप 100 आउट ऑफ 100 लाओ यार, बट 80 के ऊपर जाना है अगर, तो आप लोगों को डिसिप्लिन्ड रहना पड़ेगा। और डिसिप्लिन्ड ऐसा कि किसी फ्रेंड का अगर मैसेज भी आया होगा ना, छोड़ दो भाई, आया होगा, दिसंबर महीने में एक रिप्लाई दे दूंगा नोट्स मांगने के लिए या किसी हेल्प के लिए, बट अभी बात नहीं करनी मुझे। इस लेवल का डिसिप्लिन भाई, कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है। और आप लोगों को यहां पर अपनी जो आपके अंदर कंफर्ट जोन है, आप उसे थोड़ा सा छोड़ोगे तो आपको थोड़ी सी सक्सेस मिलेगी, ज्यादा छोड़ोगे तो आपको ज्यादा सक्सेस मिलेगी। जितना हार्ड वर्क अभी कर लोगे उतना फायदा बाद में होगा। रिजल्ट डे के दिन आपको उस दिन का मेहनत आपकी चमकेगी, क्योंकि यार ये कुछ दिनों की बात है, उसके बाद तो फिर आप देखोगे कि आप फर्स्ट ईयर में चले जाओगे और वहां तो एंजॉय ही करना है, ठीक है, बाकी दुनिया बहुत बड़ी है। सो मिनिमम से मिनिमम आपके 13 चैप्टर पढ़ के होने चाहिए। अगर किसी बच्चे को 80% के ऊपर भी लाना है बोर्ड एग्जाम के अंदर, तो उस बच्चे को फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायो में से टोटल 16-16 चैप्टर में से 13 चैप्टर तो मिनिमम आने चाहिए। उसमें भी सीईटी एंट्रेंस एग्जामिनेशन भी है और वो तो अभी आपको भाई करना ही है, तो सीईटी एंट्रेंस एग्जाम भी आपके सर पे चढ़ी हुई है भाई। और आप सीईटी एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन भी कैसे करोगे वो मैं बताऊंगा, सब्र करो थोड़ा सा। तो ये सारी प्लानिंग्स। सबसे इंपॉर्टेंट है आपका एक हार्ड वाला टाइम टेबल होना चाहिए, जिसमें मिनिमम 7 से 8 घंटे आपको डेली घर में बैठ के पढ़ाई करनी है। आप बोलोगे भैया how is this possible, college ही 6-7 घंटे के हो जाते हैं, क्लासेस हमारी 2 घंटे के हो जाती है, तो हम अभी कैसे ये सब मैनेज करेंगे? And don't worry, when New Indian Era is here then why to fear. Let's begin. 7 hour की स्टडी आपको करनी ही पड़ेगी, other than college, other than tuitions. Goal focused आपको स्टडी करनी है। और सबसे इंपॉर्टेंट होता है बिलीफ।
विश्वास, खुद पे भरोसा। जिस इंसान ने खुद पे भरोसा किया है ना, उसी ने जंग जीती है और उसी ने सक्सेस को अचीव किया है। और जो दूसरों पे भरोसा करता है ना, वो हमेशा धोखा खाता है। दूसरों की सुनी हुई जो सुनता है ना, वो कभी सक्सेस नहीं हो सकता। पराधीन सपने हो सुख नहीं। मेरी मम्मी कहा करती है कि जो इंसान दूसरों पे डिपेंडेंट होता है वो लाइफ में कभी आगे नहीं जा सकता। इसीलिए उन्होंने एक बहुत अच्छी लाइन कहा करती है, पराधीन सपने हो सुख नहीं। जो दूसरों के अधीन होता है, जो दूसरों पे डिपेंडेंट होता है, उसे कभी सक्सेस नहीं मिलती। नेवर एवर मींस कभी सक्सेस मिल ही नहीं सकती है। ये बात आप ध्यान देना। और जो खुद पे भरोसा रखता है, जो खुद पे हिम्मत रखता है, सेल्फ कॉन्फिडेंस रखता है और अपने रास्तों को चुनता है, वो जरूर मंजिल तक पहुंचता है। ये बात आप ध्यान रखना। So let's begin with the time table. और आपके लिए बेस्ट टाइम टेबल यहां पर मैंने बना रखा है कि best time table for achieving 80%। यार जिन बच्चों को पास होना है चिंता मत करना, जिनको 50 60 या सिर्फ पास होना है, बैक बेंचर है, उनके लिए भी टाइम टेबल लेकर के आया हूं, उनके लिए भी प्लानिंग लेकर के आया हूं, आप लोगों को भी बताऊंगा। बट पहले 80% अगर आपका ड्रीम होगा, उससे ज्यादा 85, 90, 95% लाने का अगर आपका ड्रीम होगा, वो भी मैं बता रहा हूं, तो पहले वो देख लो। देखो यहां पर आपके पास बच्चा पार्टी टोटल 7 दिन होते हैं वीक में, जिसमें से एक दिन आपका हो जाता है संडे, समझ रहे हो? और बाकी के जो आपके 6 दिन है, ये 6 दिन में से कॉलेज में आपके 3 दिन तो प्रैक्टिकल होता होगा, 3 दिन तो आपके प्रैक्टिकल होते हैं, और बचे हुए 3 दिन आपके सिर्फ कॉलेज के लेक्चर होते होंगे। और अगर लेक्चर नहीं भी होते होंगे तो बात अलग है। मेरे इस टाइम टेबल को जिस बच्चे का इंटीग्रेटेड कॉलेज होगा या डमी कॉलेज होगा, वो बच्चा बहुत अच्छे से इस टाइम टेबल को फॉलो कर पाएगा और डेफिनेटली वो अच्छे मार्क्स भी निकालेगा। बट जिन बच्चों का रेगुलर कॉलेज होगा, जिन्होंने डमी कॉलेज नहीं लिया होगा, सो उन बच्चों के लिए थोड़ा सा हार्ड वर्क करनी पड़ेगी, तब उनके जो सपनों के मार्क्स हैं वो उन्हें मिलेंगे। सो आ जाओ देखते हैं जरा यहाँ पर। सो 7 दिन में संडे तो आपके लिए वरदान है भाई, छुट्टी है। और जो 6 दिन है, 6 दिन में से 3 दिन प्रैक्टिकल होता है आपके कॉलेज में, तो ये 3 दिन तो आपको कॉलेज पूरा 100% जाना चाहिए। मेरा सजेशन यही रहेगा, ओनली 3 दिन, 3 दिन कॉलेज आपको जाना चाहिए, क्योंकि उस दिन प्रैक्टिकल होता है और साइंस में प्रैक्टिकल ही सबसे इंपॉर्टेंट है। बचे जो 3 दिन हमारे होते हैं कॉलेज के, जो बचे हुए 3 दिन है, इसमें आप लोगों को कॉलेज बिल्कुल नहीं जाना है, चाहे किसी भी हालत में। और मैं तो बोलूंगा कि अगर 4 दिन भी किसी का प्रैक्टिकल है तो एक दिन का मिस कर दो, 3 दिन कॉलेज मत जाओ, क्योंकि आपको ये पूरी टाइम टेबल को फॉलो करना चाहिए। बच्चों, टीचर कितना भी पढ़ा दे, लेकिन अगर आप घर में बैठ के सेल्फ स्टडी नहीं करोगे, खुद से revision, practice, solve examples, learnings और अपने नोट्स को नहीं बनाओगे, तो आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स नहीं ला पाओगे। टीचर तो सब जानता है, वो सब पढ़ा सकता है आपको, लेकिन आपका कितना पढ़ के हुआ है ये मैटर करता है, आपको कितना आता है वो जरूरी है। और अगर आपको ही नहीं आ रहा है तो फिर शायद ही है कि आप लोग बेस्ट से बेस्ट मार्क्स ला पाओगे। समझ में आ रहा है? तो गाइज ये आपके सामने टाइम टेबल है। मैंने आपके पूरे दिन को, ये जो 3 दिन है ना बच्चा जिसमें आपको कॉलेज नहीं जाना है, उस 3 दिन को मैंने ऐसा डिवाइड किया है।
और इसी तीन दिन में आपका अच्छा खासा सिलेबस कवर होगा और इसी तीन दिन में आप MHT CET की प्रिपरेशन भी साइड बाय साइड करोगे। एक बात बहुत अच्छी है कि सीईटी और हमारे Class 12th बोर्ड का जो हमारा पैटर्न है ना, पेपर का सिलेबस है, ये सिलेबस एकदम सेम टू सेम है और इसी इसी बात का हम फायदा उठाएंगे। तो स्मार्ट तरीके से हार्ड वर्क करेंगे। सात से आठ घंटे का टाइम टेबल आपको दे रहा हूं और जिस तरीके से देखो आप जानते हो कि मेहनत ही मेहनत करने से इंसान बोर हो जाता है, थोड़ा उसे उसके बॉडी में उसके लाइफ में एक मिर्च मसाला चाहिए। तो मैं आपको गैप भी दूंगा, अच्छा खासा आपके बॉडी को फ्रेश करने के लिए गैप दूंगा, जिससे कि आप एनर्जेटिक फील करो हर एक पढ़ाई के मोमेंट्स में। तो चलो शुरू करते हैं। एक बेस्ट टाइम टेबल है, बेहतरीन टाइम टेबल है गाइस। देखो मैंने आपके पूरे दिन को सेशन में डिवाइड किया है, session one, session two, session three, session four, चार सेशन में मैंने डिवाइड कर दिया आपके पूरे दिन को। अब जैसे कि बच्चा पार्टी, आप लोग सुबह छह बजे उठ जाना। कितने बजे आप उठ जाओगे? सुबह छह बजे आपका वेकअप हो जाना चाहिए। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? मैं देखो एक बेस्ट टाइम टेबल आपको बता रहा हूं, आप अपने हिसाब से भी टाइम टेबल बना सकते हो अपना, लेकिन एक बात तो फिक्स है कि अगर आप छह से सात घंटा डेली नहीं पढ़ोगे, लाइक मिनिमम से मिनिमम वीक में तीन दिन, देखो पढ़ाई तो सब बच्चे करना चाहते हैं, क्या आप सारे के सारे दिन पूरा आठ नौ घंटा पढ़ पाओगे? पॉसिबल ही नहीं है। तो तीन दिन तो पढ़ सकते हो ना, तीन दिन तो ये टाइम टेबल वीक का किसी भी तीन दिन फॉलो कर सकते हो ना। और कभी कभी एक दिन एक्स्ट्रा कर लेना, दो दिन तीन दिन प्रैक्टिकल चले जाना, और संडे तो छुट्टी है, दो दिन प्रैक्टिकल, एक दिन संडे, तीन दिन पढ़ाई कर लेना, ऐसा सात दिन हो गए आपके। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो आ जाओ देखते हैं इसको। तो जिस दिन आपका छुट्टी का दिन होगा, आपको इस सात दिन में से तीन दिन कॉलेज नहीं जाना है। मैं तो बोलूंगा चार दिन मत जाना, दो दिन जाना। Guys I got 93% in my class 12th, समझ रहे हो? तो मैंने ऐसा ही फॉलो किया था और बिलीव मी कोई हंड्रेड परसेंट प्रेजेंटी वो सब अटेंडेंस अटेंडेंस कुछ नहीं, सब टीचर मार्क्स आपको तीस में से प्रैक्टिकल के मिलेंगे ही मिलेंगे, तो आप उसकी चिंता बिल्कुल मत करो। समझ में आ रहा है? आज बात करते हैं यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज। तो session one, session two, session three, session four. जो सेशन वन है वो आपका शुरू होता है सात बजे मॉर्निंग से। मॉर्निंग सेवन एम से पढ़ना शुरू कर देना है। आप बढ़िया छह बजे उठ जाओगे, वॉशरूम जाओगे, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? वॉशरूम जाओगे, नहाओगे, ब्रश करोगे एंड uh, मुंह हाथ ठंडे पानी से धो लेना, हाथ पैर ठंडे पानी से धो लोगे, बढ़िया एक हल्का सा कपड़ा पहनोगे एंड then कोने में बैठ जाओगे, ठीक है। जहां भी आपका घर में कोना होगा कोना पकड़ लेना, या जहां भी आप स्टडी टेबल होगा, आप अच्छे घर से हो तो स्टडी टेबल होगा, और अगर आप छोटे से मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास से हो तो आपको जमीन में बैठ के पढ़ना है। यार मैं तो जमीन में बैठ के पढ़ा करता था, ठीक है, तो बहुत मजा आता था, लाइक वो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड हमें मिला करती थी, तो बहुत अच्छा लगता है मॉर्निंग मॉर्निंग में। तो कौन सा सुबह पांच बजे आपको उठने कह रहा हूँ, छह बजे उठ के सिक्स थर्टी भी उठोगे चल जाएगा यार, कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। एंड then morning में सेवन ए एम अपने पापा के साथ उठ जाते हो तो सेवन ए एम से पढ़ना शुरू कर देना, क्लियर है। सात बजे से आप पढ़ना शुरू करोगे, सिर्फ दो घंटा पढ़ना है।
उससे ज्यादा बिल्कुल भी नहीं, ओनली दो घंटा। तो जैसे कि मान लो आप फिजिक्स के साथ शुरू करते हो, या जो आपका फेवरेट सब्जेक्ट होगा, या जो चैप्टर आपका पढ़ के हो गया होगा। फॉर एग्जाम्पल चैप्टर वन अगर मान लो आपका पढ़ का हुआ है बायोलॉजी का, या केमिस्ट्री का सॉलिड स्टेट पढ़ के हुआ है, तो डरो मत, सॉलिड स्टेट से शुरू करो। तो दो घंटा सात से नौ आपको क्या करना है, टेक्स्ट बुक की रीडिंग करनी है। और अगर आप टेक्स्ट बुक की रीडिंग नहीं कर सकते हो तो आप लोग हमारी वीडियोस देख लो। आप बस इतना सर्च करो, solid state class twelfth chemistry by New Indian Era. क्या सर्च करोगे आप लोग यूट्यूब के अंदर? Solid state, solid state class twelfth chemistry, किसी भी चैप्टर का जो भी आपको सर्च करना हो, chemistry by New Indian Era, बस आप इतना सर्च कर दो, आपको इसी तरीके से सर्च करने से बच्चा पार्टी पूरा का पूरा सिलेबस मिल जाएगा। चैप्टर का नाम डालो, Class 12th डालो, केमिस्ट्री हो तो केमिस्ट्री, फिजिक्स हो तो फिजिक्स, मैथ्स हो तो मैथ्स, बायो हो तो बायो, और लास्ट में बाय New Indian Era लिखना मत भूलना। ये लिख दोगे और हमारे पूरी फैकल्टीज की free of cost physics, chemistry, maths, biology की कोई भी चैप्टर, बस चैप्टर नाम, Class 12th सब्जेक्ट और New Indian Era बाद में लिख देना, आपको वीडियोस मिल जाएगी। चाहे rotational dynamics, mechanical properties of fluid, KTG, चाहे केमिस्ट्री का solution chapter, halogen derivative, aldehyde, ketones, carboxylic acid, कोई भी वीडियो, एनीथिंग, बायोलॉजी का कोई भी चैप्टर, मैथ्स का differentiation, application, integration, indefinite, definite integration, everything, everything you will get definitely. Just search like this. आप बस यूट्यूब के अंदर ये सर्च करो इस तरह से, लास्ट में बाय New Indian Era लिखना मत भूलना, और ये आप लिख दो, आपको पूरी वीडियोस मिलेंगी। देखो वीडियोस को, उनकी नोट्स बनाओ, या मेरी भी वीडियोस आपको यहां मिलेंगी। आप सर्च करोगे, मैंने चारों subject physics, chemistry, maths, biology आपको अकेले पढ़ाया है, बैक टू द 2020, 2021, है ना, पूरा का पूरा पढ़ा के डाला है। आप जाके मेरी वीडियोस देखो, क्या सुंदर नोट से पढ़ाया है। अभी तो मैंने नया भी शुरू किया है केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी पढ़ाना, और फटाफट कल परसों से अगेन मैं लाइन पे आ जाऊंगा एंड विद अक्टूबर के अंदर अंदर पूरा सिलेबस कवर कर दूंगा, डेली दो तीन सेशन दे करके तो हो जाएंगे, चिंता मत करना, समझ रहा है। तो सुबह आपको सात बजे उठना है, टेक्स्ट बुक रीडिंग से भी ज्यादा बेटर होगी वीडियोस देखना। लाइक टू एक्स पे वीडियोस देखोगे, रिकॉर्डिंग रहेगी, तो टू एक्स पे वीडियोस देखोगे तो एक बार में तीन तीन लेक्चर देख लोगे, एक घंटे का एक लेक्चर, टू एक्स पे देखोगे तो तीस मिनट का एक लेक्चर हो जाएगा, तीस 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 नाइनटी मिनट में तीन लेक्चर देख लोगे, चार पांच लेक्चर में चैप्टर खत्म। समझ में आया कि नहीं समझ में आया? ऐसे फटाफट चैप्टर खत्म होंगे और नोट्स भी बनाते चलोगे साइड बाय साइड। बवाल हो यार भाई, बवाल है ना, पढ़ने वाले से अच्छा आप करोगे। तो नोट्स प्रिपेयर करते रहना, ट्राई करना बच्चों, मिनिमम चार टॉपिक तो आप कवर करो डेली, तभी भी मिनिमम चार टॉपिक आपके कवर होने चाहिए, ये बात आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। फिर आप लोग थोड़ा नहा धो लेना बढ़िया, नाश्ता कर लो बढ़िया अच्छे से। फिर आप क्या करोगे, सेशन टू आपका शुरू हो जाएगा, पढ़ाई का सेशन टू।
घर में। तो 11 बजे से लेकर के 1 बजे तक फिर से आपको पढ़ना है। अगले चार टॉपिक आपको नेक्स्ट जो आपके चार टॉपिक होंगे उन्हें कवर करना है और नोट्स प्रिपेयर करना, वीडियोस जरूर देखो। जैसे कि अगर यहाँ फिजिक्स शुरू किया था तो यहाँ भी फिजिक्स ही पढ़ना, यहाँ जो मैथ्स तो यहाँ भी मैथ्स, एटलीस्ट वो चैप्टर चार घंटे में खत्म, दो घंटा दो घंटा। लेकिन बच्चों प्लीज इन दो घंटों में मोबाइल की नोटिफिकेशन बंद, मोबाइल को साइलेंट मोड में डाल देना, फ्लाइट मोड में डाल देना, किसी का फोन नहीं आना चाहिए, व्हाट्सएप कॉल नहीं होनी चाहिए, किसी की नोटिफिकेशन नहीं आनी चाहिए, यूट्यूब के अंदर किसी और वीडियोस में मत घुस जाना, शॉर्ट्स वगैरह रील मत देखने लगना वरना टाइम वेस्ट होगा। सात बजे से नौ बजे शार्पली पढ़ना। मैं कहूंगा जैसे नौ बजेगा आप छोड़ देना पढ़ाई, मार देना गोली, मत पढ़ना छह बजे नौ बजे के बाद। दो घंटा दो घंटा नहाओ धो, नाश्ता खाओ, जो करना है करो। समझ में आ गया? फिर उसके बाद क्या करोगे, जब आपका सेशन टू भी कंप्लीट हो जाएगा, ग्यारह बजे से एक बजे तक सेशन टू आपका होगा, नहा धो के बढ़िया फ्रेश होके तो खा पी लो, थोड़ा सा लंच कर लो, दो घंटा रेस्ट कर लो, थोड़ा सा नैप ले लो, लाइक सो लो, थोड़ा नींद ले लोगे तो और मस्त एनर्जी आ जाएगी और मस्त एकदम आपकी स्क्लेरा आंखें एकदम व्हाइट रहेंगी, मस्त आपकी एनर्जी आएगी आपके अंदर। फिर आप सेशन थ्री शुरू करो। सेशन थ्री आपका तीन बजे से पांच बजे के बीच में होगा और जिसमें आप लोग की मैथमेटिक्स या बायोलॉजी शुरू करना। फिजिक्स अगर आपने आज पढ़ा तो चार घंटा फिजिक्स होना चाहिए, कल के दिन आप केमिस्ट्री ही चार घंटा पढ़ो, लेकिन यहां पर तीन से पांच आप या तो मैथ पढ़ना या तो बायो पढ़ना। अगर आज मैथ है तो कल बायो, आज बायो तो कल मैथ, ऐसे करना। क्योंकि अगर आपका चारों सब्जेक्ट पीसीएम भी रहा तो किसी का सिर्फ पीसीएम होगा तो ओनली मैथ कर लेना, किसी का सिर्फ पीसीबी तो ओनली बायो कर लेना, इट्स योर चॉइस. चारों है तो एक एक दिन आपको एक्स्ट्रा एक लोड तो रहेगा ही रहेगा, ठीक है। तो तीन से पांच के बीच में नोट्स प्रिपेयर करना, चार टॉपिक आप इसके कर लो, इसकी भी वीडियोस देख लो, बढ़िया सब क्लियर हो जाएगा। और दो घंटा जब इसके बाद तीन से पांच के बाद दो घंटा, पांच बजे मान लो आपकी क्लासेस है, ट्यूशन जाना है, तो पांच बजे आप ट्यूशन चले जाओ, पांच से सात बजे तक आप ट्यूशन में दो घंटा पढ़ोगे, तुरंत फटाफट भाग जाना, पांच बजे ही घर से निकलो और भाग भाग के जाओ, पांच बज के दस मिनट में क्लासेस पहुंचो। दस मिनट तो इधर उधर रहता ही रहता है, बैठ के टाइम आया सर आए लेट तो हो ही जाता है, कॉमन सेंस है, इंडिया है भाई, कहीं भी जाओगे तो ये अमेरिका में भी ऐसे ही होगा, पांच बजे की क्लास पांच दस को ही शुरू होती है, कभी भी लेट रहता है, हर इंस्टीट्यूट्स में अलग अलग चीजें होती हैं, समझ रहा है। तो पांच बजे निकलो, पांच दस पांच पंद्रह तक क्लासेस पहुंच जाओगे, टाइम एक एक मिनट का यूटिलाइजेशन हो जाएगा। समझ में आया ये बात, ध्यान देना। तो यहां पर आप दो घंटा क्लासेस जाओ, या आपका टाइमिंग कुछ अलग हो सकता है बच्चों, तो आप उसको इसी पैटर्न में अपना टाइम टेबल बना सकते हो कि नहीं बना सकते हो। मान लो आपका क्लासेस तीन बजे हो सकती है, तो आप ये तीन बजे के शेड्यूल को यहाँ दो घंटे की क्लासेस रख लो और बाकी का नैपिंग वगैरह यहाँ रख लेना। तो आपके ऊपर है सारा चॉइस, आप कैसे क्या मैनेज करते हो, आपका टाइमिंग अलग होगा तो अलग कर लेना।
फिर आप क्या करोगे, अगर आप Focus Batch में हो, आपने ट्यूशन नहीं लगाई, हमारे साथ Focus Batch में पढ़ रहे हो ऑनलाइन लाइव क्लासेस में, तो आप बेटर है ना कि आप उस दो घंटे में भी वीडियोस ही देखना, अच्छी चीज हो जाएगी आपके लिए। आप ट्यूशन का टाइम यूटिलाइज करोगे, बढ़िया वहाँ सीखोगे। फिर सेशन फोर, ये सेशन बच्चों तीन घंटे का मैंने जानबूझ के बनाया है, क्योंकि अगर आप मैथमेटिक्स कर रहे हो तो आपके एक्सरसाइज ज्यादा होंगे, और मैं चाहता हूं कि मैथमेटिक्स में कम चैप्टर हैं और एक चैप्टर एक ही बार में कवर हो जाए। और इसलिए मैंने कुछ ऐसी प्लानिंग बनाई है कि आठ बजे रात से, जैसे कि अब आप मान लो फॉर एग्जांपल तीन से पांच आपने पढ़ाई की और फिर आगे दो घंटा आप क्लासेस के लिए चले गए, क्योंकि आपने नींद वगैरह सब ले ली थी यार, आपको बहुत एनर्जी है इस वक्त, तो आप ना तुरंत क्लासेस को जाओगे, डाउट सेशन वगैरह ले लोगे या दो घंटा बढ़िया आपने वहां पढ़ाई की, तो वहां से जब आप आओगे सात बजे के आसपास, साढ़े सात बजे आप घर आओगे, तो तुरंत आधा घंटा खा पी के और आप आठ घंटा आठ बजे से पढ़ना शुरू करोगे और ग्यारह बजे रात तक आप पढ़ाई करोगे आठ बजे से लेकर के, जिसमें आप रिवीजन करोगे जो भी आपने फिजिक्स का पढ़ा था। मान लो यहाँ चार घंटे फिजिक्स पढ़ा सेशन वन सेशन टू में, फिर आपने ट्यूशन में कुछ पढ़ा होगा, फिर आपने यहाँ पर कुछ मैथमेटिक्स या बायोलॉजी की कुछ पढ़ाई की होगी, लाइक बायो के डायग्राम्स या चैप्टर की रीडिंग या फिर बायोलॉजी में एक्सरसाइज की पढ़ाई की होगी, तो ये सारा आप यहाँ पे रिवीजन करोगे और मैथमेटिक्स की जितनी प्रैक्टिस हो सके प्रैक्टिस करोगे, नोट्स बनाओगे और नेक्स्ट चार टॉपिक्स आप लोग को कवर करना है। तो ये गाइस कितना बेस्ट टाइम टेबल है जिस बच्चे को अस्सी परसेंट के ऊपर जाना है, समझ रहा है? तो ये आपको सात दिन में से जो आपके तीन दिन है इस तरीके से पढ़ो और बाकी के तीन दिन आप कॉलेज जाओ प्रैक्टिकल के लिए, तो थोड़ा सा आपके एक दो सेशन कम हो जाएँगे, बाकी मिनिमम चार घंटा तभी भी आपके पास रहेगा ही रहेगा। तो ये पूरा टाइम टेबल अगर आप अच्छे से शिद्दत से नवंबर तीस तक ढंग से फॉलो करोगे, आपको कोई नहीं रोक सकता नाइंटी परसेंट लाने से। लेकिन अगर आप नहीं करोगे तो मार्क्स नहीं आएँगे, जैसे आज रो रहे हो वैसे ही कल भी रोगे। लास्ट लास्ट में मेरे से बोलोगे प्रशांत भैया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दे दो, फिर वही मैं दूँगा, आप पास हो जाओगे, चालीस पचास मार्क्स आपके आएँगे, बट सेवेंटी एटी परसेंट भूल जाओ। समझ में आ रहा है? तो ये बात आप ध्यान रखनी है। अब मैं आपको एक लास्ट पॉइंट बताऊँगा जो कि आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब देखो यार, जिन बच्चों को सिर्फ पास होना है, जिन बच्चों को सिर्फ पास होना है उन बच्चों के लिए क्या और MHT CET के लिए क्या करोगे, मैं आपको सारी चीजें बताऊँगा, जरा रुक जाना। तो जिस बच्चे को सिर्फ और सिर्फ पास होना है, तो पासिंग के लिए सिर्फ थर्टी फाइव परसेंट चाहिए। थर्टी फाइव परसेंट ला दिया पास हो गया, थर्टी सिक्स भी लाओगे तो भी पास हो जाओगे, थर्टी फोर लाओगे तो फेल हो जाओगे। समझ में आ रहा है ना? तो गाइज मिनिमम आप चालीस से लेके सिक्सटी परसेंट अगर आप लाना चाहते हो, अगर आप चाहते हो कि भैया मेरा फिफ्टी परसेंट भी आएगा चलेगा, मेरा सिक्सटी परसेंट भी आएगा चलेगा, मेरे पापा के पास बहुत पैसा है, मेरे को कुछ कमाने धमाने की जरूरत नहीं, मैं जॉब वॉब नहीं करूँगा, मेरा धंधा है, बिजनेस है, तो मेरा को सिर्फ पास होना है बारहवीं में, भैया कुछ ऐसा बताओ, मेरे को दुनियादारी से फर्क नहीं पड़ता है। तो प्रशांत भैया आपके लिए है, because I am a teacher, what's your super power, let's begin. यहाँ देखो तो गाइस आप लोग सिर्फ इतना ध्यान दो कि आपको फिजिक्स के अंदर ओनली सेवन चैप्टर्स, केमिस्ट्री के अंदर ओनली आठ चैप्टर्स, बायो के अंदर ओनली सेवन चैप्टर्स, मैथ्स के अंदर मैथ्स वन में चार और मैथ्स टू में तीन चैप्टर्स।
इतने चैप्टर अगर आप सिर्फ कर लेते हो, लेकिन ऐसा करना है भाई कि कोई भी क्वेश्चन, कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए आप उसका आंसर दे सकते हो। चाहे उन जो भी सात चैप्टर आप करोगे, चाहे उससे न्यूमेरिकल आए, थ्योरी आए, या उसका कोई प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आए, सॉल्ड एग्जांपल आए, एक्सरसाइज से कोई क्वेश्चन आए, कोई डेफिनेशन आए, कोई थ्योरी का कोई स्टेटमेंट आ जाए, एनीथिंग। आपको साल भर में यार सात चैप्टर नहीं कर पाएगा, गधा है क्या? समझा कि नहीं समझा? तो सात चैप्टर आपको मिनिमम करना है, यहां पर आठ चैप्टर मिनिमम करना है। इस तरीके से प्लीज बच्चों आप ध्यान देना कि अगर आप सिर्फ इतना कर लेते हो ना मेरे प्यारे प्यारे बैक बेंचर्स, आप पक्का पास हो जाओगे। और थर्टी फाइव नहीं आएगा यार, ज्यादा आएगा, चालीस से साठ परसेंट के बीच में आएगा। सिक्सटी परसेंट के ऊपर तो थोड़ा हार्ड वर्क करनी पड़ती है। मैं थोड़ा आपको बैक में बताऊं, आप इतना कर लोगे सिक्सटी प्लस जाओगे, बिलीव मी, बट थोड़ा रहता है ना, कहना पड़ता है। तो आप ध्यान देना अच्छे से, एज अ टीचर हूं यार, गलत गाइडेंस थोड़ी दे सकता हूँ। इतना कर लिया तो साठ के ऊपर जाएगा, गारंटीड है। बट क्यों बोलना, चालीस से साठ ही आएगा, इतना ही बोलना है, क्योंकि थर्टी मार्क्स प्रैक्टिकल के भी होते हैं। ठीक है, तो ध्यान देना अच्छे से। तो ये जो पूरे के पूरे चैप्टर्स हैं आप लोगों के, इन, इन सातों सात जितने भी मैंने चैप्टर की काउंटिंग, कोई भी कोई भी चैप्टर चलेगा, ऐसा मत बोलो भाई कौन से चैप्टर, तो आप कमेंट कर देना तो मैं उन चैप्टर के वीडियोस बना दूंगा कि फिजिक्स में ये सात चैप्टर कर लो, केमिस्ट्री में ये सात आठ चैप्टर कर लो, बायो में ये सात आठ चैप्टर, मैथमेटिक्स में ये चार और तीन चैप्टर्स, तो उसके ऊपर एक अलग से Video बना दूंगा। ठीक है, आप कमेंट करोगे तो लाइक अगर बहुत सारे कमेंट्स दिखे तो वो कौन से इंपॉर्टेंट चैप्टर होंगे पास होने के लिए, ये चैप्टर्स का बता दो तो मैं बता दूंगा। ठीक है, चलो। सो गाइज यहाँ पे ये आपको समझ गया होगा। सो ये सारे के सारे चैप्टर कर लेना, आप पास हो जाओगे। रही बात MHT CET की, तो अभी मैं 80 से 90 परसेंट जिनको लाना था उनके लिए सीईटी के बारे में बताने जा रहा हूं। और आप सब तो यहां से Video से जा सकते हो, क्योंकि आप सिर्फ पास हो जाओ, सीईटी में ध्यान मत दो, सीईटी में आप ध्यान ही मत दो। आप शायद एफ्लुएंट फैमिली से होंगे, अब एफ्लुएंट फैमिली से होंगे तो जानते ही होंगे what is the meaning of affluent. <laughs> मैं क्यों बताऊं, है ना, आप पढ़े लिखे लोग, अमीर लोग भाई, एफ्लुएंट फैमिली से हो आप लोग, तो आप जानते ही रहोगे what is the meaning of affluent, है ना। सो आप अच्छे बच्चे हो, पढ़े लिखे लोग हो, आप लोग को मैं थोड़ी सिखा सकता हूँ, मैं तो नॉर्मल बंदा हूँ, आपके दोस्त आपसे मेरे से भी ज्यादा पढ़े लिखे होंगे। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सो गाइस अब मैं आप लोगों को एक छोटा सा इंपॉर्टेंट चीज बताने जा रहा हूं। आपने देखा साइड में मैंने कुछ लिख रखा था, यहां पर साइड में मैंने कुछ लिख रखा था। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि class twelfth as well as CET का जो सिलेबस है वो सेम टू सेम है, और जब इसका सिलेबस सेम टू सेम है तो क्यों ना इसका स्मार्ट तरीके से फायदा उठाया जाए। तो आ जाओ जरा ध्यान देते हैं। जैसे ही आपने फिजिक्स चैप्टर वन के चार टॉपिक कवर किए, तो तीस मिनट और बैठ जाना पढ़ने के लिए, क्योंकि सीटी वाले बच्चों के लिए बता रहा हूं, उनको थोड़ी ज्यादा मेहनत करनी है। बोला था ना, आज की थोड़ी सी मेहनत कल आपको बहुत ऊंचा इंसान बना देगी। तो आज थोड़ा सा आप चार टॉपिक जब पढ़ने जाओगे, सो तीस मिनट आपको बस एक्स्ट्रा थोड़ा सा पढ़ लेना है। करना क्या है, जो भी आप यहाँ पे हमारी वीडियोस देख करके या रीडिंग करके या आपके टीचर ट्यूशन टीचर की नोट्स लेकर के या टेक्स्ट बुक की रीडिंग करके, जो भी आप नोट्स बनाओगे या रीडिंग करोगे या पढ़ोगे या लर्निंग करोगे, आप उस चीज के बाद उसी चार टॉपिक वाइज एमसीक्यू सॉल्व करोगे। तीस मिनट में पांच या छह एमसीक्यूज तो सॉल्व कर ही लोगे। समझ में आके दस भी कर सकते हो, उससे ज्यादा शायद हो पाएंगे अगर न्यूमेरिकल है तो, हो जाएंगे तो और अच्छी चीज है, ठीक है। फिर सेशन टू में भी सेम तीस मिनट आप ग्यारह से एक बजे तक पढ़ोगे, फिर एक बजे के बाद तीस मिनट आप एमसीक्यू के क्वेश्चंस कर लेना। सेम सिलेबस रहता है यार सीईटी का भी, तो क्वेश्चन सॉल्व करना। फिर लास्ट मिनट में मैथमेटिक्स के टाइम पे भी जब ग्यारह बजे रात तक पढ़ोगे तो तीस मिनट एक्स्ट्रा और पढ़ लेना। अब आप बोलोगे भैया वो टॉपिक जो मैं चार टॉपिक करूंगा वो टॉपिक के न्यूमेरिकल मुझे कहाँ मिलेंगे, या कोई भी सीटी का क्वेश्चन जो होगा वो मुझे कहाँ से मिलेगा? तो चिंता क्यों करते हो, when New Indian Era is here then why to fear. आ जाओ बता देता हूं। तो आप लोगों के लिए सीटी की बुक बताता हूं जो बहुत ही अच्छी शानदार बुक्स हैं। तो देखो भाई, आप लोगों को कुछ बुक्स खरीदनी पड़ेगी अभी से। लाइक मेरे हिसाब से ये बुक है अरिहंत पब्लिकेशन की और ये बहुत अच्छी बुक्स होती हैं ये। और एक दूसरी कंपनी भी है जिसका नाम है टारगेट। तो आप किसी भी एक कंपनी की बुक खरीद सकते हो, चाहे तो आप केमिस्ट्री, फिजिक्स और मैथ्स, चाहे तो यहाँ फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स या बायोलॉजी भी, इनकी भी बायोलॉजी आती है। तो आप MHT CET के लिए किसी भी एक कंपनी को प्रीफर कर सकते हो। मैं अगर आपके जगह होता तो मैं अरिहंत को प्रीफर करता, क्योंकि ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट और हाई लेवल क्वेश्चंस यहाँ सारी चीजें दी होती हैं। और सीटी में बच्चों वाले क्वेश्चन तो आते नहीं है। ये भी बहुत अच्छा है बट थोड़ा पुराना हो चुका है। सो आप समझ लेना कि जो हाई लेवल क्वेश्चन, जो समराइज्ड वे में जो समरी है, वो टारगेट से अच्छी अरिहंत में है। मैं टारगेट को टारगेट नहीं कर रहा, बट हमने खुद अपने टाइम पे सीटी में टारगेट यूज किया था। बट जब हमने कुछ बीच में लास्ट के दो महीने देखे अरिहंत में, तो इसमें डीप टाइप के क्वेश्चंस, हाई लेवल समराइज वे में किया हुआ सारी चीजें, और जो पीवाईक्यूज के solutions, deep solutions, only hint ना देना, ये सब कुछ टारगेट के अंदर है। इनसे भी अच्छी फिर मार्वल पब्लिकेशन की बुक्स भी हैं जो और हाई लेवल की आती हैं, तो वो आप उसे ले सकते हो। टॉप स्कोरर करके बुक्स है उसको भी ले सकते हो। सो आपकी चॉइस है, क्वेश्चन ही तो प्रैक्टिस करना है। तो अरिहंत लो, चाहे टारगेट लो या मार्वल्स लो या कोई भी पब्लिकेशन की बुक लो, बुक महंगी आती है भाई। अगर आप चार ही बुक लोगे तो मिनिमम चौबीस सौ से तीन हजार की किताबें दुकान में आपको मिलेंगी, खरीद लेना।
पढ़ाई करना है तो बुक तो खरीदनी पड़ेगी, और मैं बोलूंगा नया बुक ही खरीदना जिससे कि आपको फायदा हो, कि आप पीवाईक्यूज वगैरह के सॉल्यूशन भी आपको लेटेस्ट मिल जाएंगे। समझ में आ गया, ये ध्यान देना गाइस। अगर मान लो आप ये सब इतनी महंगी दो तीन हजार चार हजार की बुक्स नहीं खरीद सकते हो, तो अगर आप किसान के घर से हो या आप मिडिल क्लास से हो, तो हमने इनसे भी बेटर वे में ट्राई किया है अपनी बुक्स बनाने का। एंड your Prashant भैया made a best and best books and my team made a best and best books. So for biology, for mathematics, for chemistry, for physics, these are the NIS books. New Indian Era की ये हमारी किताबें हैं, आप इन किताबों को खरीद सकते हो। जैसे कि biology, mathematics and chemistry and physics, these are the CET books. और इनमें भी टॉपिक वाइज क्वेश्चंस, इनमें प्लस पॉइंट ये है, जैसे कि फॉर एग्जांपल बहुत सारे बच्चों के सामने ये बायो की बुक होगी, ये मैथ्स की बुक होगी, ये फिजिक्स केमिस्ट्री की बुक्स होगी। प्लीज बच्चों जिनके पास भी ये बुक्स है ना, प्लीज इन बुक्स की रिव्यू दे दो हमारे कमेंट बॉक्स में, या प्ले स्टोर में चले जाओ, New Indian Era ऐप के अंदर रिव्यू दे दो, हमें बहुत अच्छा लगेगा कि आपको बुक पसंद आई है। क्योंकि यार अपने हाथों से लिखा है बुक्स को, दो साल बुक बनाने में गई है मुझे, ये दो साल लगे हैं मुझे बायोलॉजी की बुक बनाने में, सेम मैथ्स की बुक बनाने में एंड ऑल। तो बहुत ही प्यारे questions, variety of questions, previous year questions with solutions. Plus in books में फायदा यह है कि बोर्ड के साथ MHT CET भी है। लाइक like पहले बोर्ड का पूरा आपको सॉल्यूशन दिया जाएगा, बोर्ड के पूरा कंटेंट, समरी नहीं, पूरा कंटेंट दिया जाएगा हैंड रिटन बायोलॉजी की बुक में। एंड then उसके बाद आपको उसके रिलेटेड क्वेश्चंस, उससे रिलेटेड बोर्ड के क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मतलब ये ऐसी बुकें हैं, इनको लेने के बाद बोर्ड प्लस सीटी दोनों कवर हो जाएगा एक झटके में। तो ये चिंता खत्म। तो ये बुक्स आप लोग जरूर ले लेना, हजार से नौ सौ रुपए के आसपास आएंगे, घर में डिलीवरी हो जाएगी। एड्रेस बस सही सही डालना है, एड्रेस नहीं डालोगे बुक ही नहीं आएगी फिर, ठीक है, ध्यान देना अच्छे से, एड्रेस सही डालना। सो गाइज ये हमारा आज खत्म हुआ हमारा यहाँ पर वीडियो, और बस जो लास्ट के तीस मिनट है टॉपिक वाइज इनमें भी आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। आप बढ़िया पढ़ो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, प्रैक्टिस करो, बहुत आगे बढ़ो, ठीक है। आप लोग को बता दूं कि मैं नेक्स्ट वीडियोस इन दोनों सेशन के ऊपर देने वाला हूं, like how to cover sixteen chapters of physics, like जो आपको मैंने बता दिया कि इतने इतने सेशन में आपको पढ़ना है, लेकिन पढ़ना कैसे है। अभी सात बजे से नौ बजे तक मॉर्निंग में पढ़ना है एक सेशन, लेकिन उस सेशन के अंदर पढ़ाई कैसे करनी है वो मैं आपको ये वीडियो के अंदर बता दूंगा। Then complete formula sheet of a physics, then ऐसे केमिस्ट्री मैथ्स की दे दूंगा, तो अच्छे से ये भी आपका क्लियर हो जाएगा। सो बच्चों अब आपको मैं बता दूं कि अब मैं यहां से विदा ले रहा हूं, और होप सो कि आपको वीडियो पसंद आई हो। आप लोग को अगर बुक खरीदनी ही है तो आप हमारे New Indian Era YouTube channel में चले जाओ गाइस, ये जूम नहीं होता है क्या, ठीक है, तो आप हमारे New Indian Era YouTube channel में चले जाओ गाइस, देख सकते हो आप लोग यहाँ पर, और प्ले स्टोर में जाओ, New Indian Era ऐप को डाउनलोड करो और यहां से आप बुक परचेज कर सकते हो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी की।
और रिव्यू यार कमेंट में दे दो सारे बच्चे जिनके पास ये बुक्स होंगी। एंड जाओ इस ऐप को डाउनलोड कर लो बढ़िया। करीबन इस ऐप को दो ढाई लाख से ज्यादा बच्चों ने डाउनलोड किया है। यहाँ एरर है प्ले स्टोर वालों का। सो इतने सारे बच्चों ने डाउनलोड किया है, पढ़ाई कर रहे हैं कंटिन्यूअसली। आप लोग भी जाइए, बढ़िया पढ़ाई करिए, आगे बढ़िए, ठीक है। सो ये ऐप जरूर डाउनलोड कर लेना, New Indian Era, ठीक है। चलो, so guys thank you so much for watching this session, thanks a lot. अगर आपको ये Video पसंद आई हो तो लाइक करना, टाइम टेबल प्लीज बनाओ, अपना टाइम टेबल बनाओ जो मैंने दिया है उसी से सीख करके session 1, session 2, session 3, session 4, और 3 दिन घर में बैठ के पढ़ाई करो, बाकी दिन कॉलेज जाओ और ट्यूशन डेली जाओ, और वीडियोस डेली देखो, रिकॉर्डिंग वीडियोस देखो, स्पीड में देखो यार, ज्यादा फायदे में रहोगे। मैं पहले ही बोल रहा हूँ, नोट्स बनाओ, मेहनत करो यार, मेहनत करो, ठीक है। सो गाइज इस तरीके से ध्यान रखना अच्छे से। और अगर आपको किसी भी तरह से Video चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता दो। और मेरे जैसे हमेशा स्माइल करते रहो, जैसे मैं पूरी वीडियोस में एकदम मस्त वाली स्माइल देते रहता हूँ, जिससे कि आप खुश रहो, आप हैप्पी रहो, दिल से हैप्पी रहो, आपके अंदर सैडनेस नहीं होनी चाहिए यार, समझ रहे हो। तो हमेशा स्माइल देते रहो यार, smiling is a key to happiness, समझ रहे हो। आप खुश तभी रहोगे जब आप हंसते रहोगे। आप हंसते रहो यार, रोते जैसा मुंह मत बनाओ, एकदम हंसते रहो, सैडनेस नहीं चाहिए, स्ट्रांग पॉइंट बनो। Happiness is the strength for your success, समझ रहे हो। तो हैप्पीनेस अपने अंदर लाओ, हंसते रहो, मुस्कुराते रहो और मस्त मेहनत करते रहो, पढ़ाई करते रहो, लाइफ में आगे बढ़ते रहो। एंड, uh, बस मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर लो अगर आपको पसंद आएगा तो। सो चलिए गाइस मिलते हैं, bye bye, take care, love you a lot, bye bye guys, I am a teacher, what's your strength, bye bye.